तो मैथ का सिलेबस कैसे कंप्लीट करें, मैथ कहाँ से पढ़ें, मैथ का डर कैसे ख़त्म करें, कॉन्फिडेंस लेवल कैसे बढ़ाएं, जो मॉक टेस्ट लगाते हैं ना, प्रैक्टिस करते हैं तो वो कहाँ से करें, ये सब बताऊंगा मेरे भाई इस वीडियो में। तो बस वीडियो में बने रहो। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि जितने लोगों को मैथ में दिक्कत होता है, मतलब सचिन भाई मुझे कुछ बताएंगे तो मैं उन्हीं लोग की वीडियो बना रहा हूँ जिनका मैथ सही है मेरे भाई, आप लोग के लिए वीडियो नहीं है। वैसे आप भी देख सकते हो, अगर आपकी कहीं कमी होती है तो आप उसमें सुधार कर सकते हो, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सब। तो मेरे भाई वैकेंसी पे वैकेंसी आ रही है, यूपी पुलिस की भी वैकेंसी फिर से आ गई है, ssc gd की भी वैकेंसी आ गई है। और देखो जब इतनी सारी वैकेंसी आ रही है तो सिलेक्शन का एक ही मंत्र है मेरे भाई, मैथ को तैयार कर लो, ठीक है। मुझे पता है काफ़ी लोग मैथ में बहुत ही कमज़ोर होंगे और मुझसे कई लोग पूछते भी हैं कि सचिन भाई मैथ कैसे तैयार कर, मतलब कम टाइम लगे और हम लोग का स्कोर अच्छा खासा हो पाए और आपने कैसे फुल टू फुल मार्क्स किया है कई सारी वैकेंसी में। तो मैं इस वीडियो में ऐसा कुछ बताऊंगा जो आपको कहीं नहीं मिलेगा मेरे भाई। सिलेबस की बात करते हैं, सिलेबस कैसे कंप्लीट करना है। सिलेबस आप कहीं से भी कंप्लीट करो, कोई ज़रूरी नहीं है आपको इस प्लेटफॉर्म से पढ़ना है, इस जगह से पढ़ना है, आप कहीं से भी पढ़ सकते हो, ठीक है। किसी भी प्लेटफॉर्म से पढ़ सकते हो, कहीं से भी पढ़ सकते हो, कोई भी आपको यूट्यूब पे पढ़ा दे आप पढ़ लो मेरे भाई। जो आपको लगता है कि मतलब ये मुझे कोई अच्छा पढ़ा सकते हैं, जो कोई आपके लिए विश्वसनीय है, ठीक है ना, आप वहाँ से मैथ पढ़ो। और मैथ पढ़ने के बाद आप टॉपिक वाइज अपना सिलेबस कवर कर लो। अगर आप किसी किसी पेड बैच से कर रहे हो तो ठीक है, नहीं पेड बैच से कर रहे हो तो मेरे भाई आप यूट्यूब पर सर्च करके टॉपिक वाइज पढ़ लो, क्योंकि ज़रूरी नहीं है मैथ जो है सिर्फ पेड बैच से ही हो। मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है जो बहुत ही ईजी है मेरे भाई, एक बार समझ में आ गया दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं होती है। हाँ, थोड़ा बहुत जो जो टाइप अगर रिवाइज करना होता है तो बस इसी को उसको रिवाइज बस करना होता है, उसके बाद पढ़ने की जरूरत नहीं होती है मैथ। तो मैथ का सिलेबस आप कहीं से भी कंप्लीट कर रहे हो तो कर लो मेरे भाई, पढ़ लो उसको पूरा, एक एक बार में ही पढ़ लो। और देखो बहुत लोगों का डाउट होता है कि सच में मैथ तो पढ़ रहे हैं, मैथ का सिलेबस टॉपिक वाइज पढ़ रहे हैं, लेकिन पीछे का भूलते जाते हैं। तो मेरे भाई ये सबके साथ होता है, चाहे कोई कितना भी टॉपर हो, सबके साथ ये होता है, ठीक है। मैथ आप पीछे से भूलते जाओगे, जो आप जैसे कि आगे आप टॉपिक शुरू करोगे, जैसे कि अभी आपने एवरेज पढ़ा, फिर उसके बाद आप रेशियो प्रोपोर्शन पढ़ रहे हो, तो एवरेज का जो मतलब कई सारे क्वेश्चन आप भूलते जाओगे, आपको लगेगा कि यार मैंने तो कुछ पढ़ा ही नहीं एवरेज में। तो उससे घबराना नहीं है, आपको पढ़ते जाना है, वो सब स्टोर होता जाएगा थोड़ा बहुत। तो जब स्टोर होता जाएगा, जब मतलब दोबारा आप आओगे नोट्स का रिवीजन करने, तो आपका सब कुछ सही हो जाएगा, ठीक है। अगर आप नोट्स बना रहे हो तो नोट्स में भी याद रखना है, हर एक टाइप के एक से दो क्वेश्चन बस आपको लिखना है। ये नहीं कि एक टाइप के आपको दस क्वेश्चन लिख लो अपने नोट में, एक से दो क्वेश्चन बस हर एक टाइप का, ठीक है। और टाइप वाइज लिखते जाना, अपना नोट्स अच्छे से बनाना, क्योंकि जो कुछ भी है वो नोट ही है मेरे भाई, जो आगे आपके काम आएंगे, ठीक है। जब आप सिलेबस कंप्लीट कर लो, आपको लगे कि हाँ मेरा लगभग सिलेबस कंप्लीट हो गया है, तो उसके बाद से आप क्या करो, उसका रिवीजन करो जो आपने नोट्स बनाया, ठीक है। शुरू से बिल्कुल रिवीजन करते चले जाओ। जैसे कि सत्तर से अस्सी परसेंट जब आपका मैथ कंप्लीट हो जाए सिलेबस, तो आप ये मत सोचना कि मेरा तो अभी पूरा नहीं हुआ, आप कभी भी पूरा नहीं कर पाओगे, ठीक है। कुछ ना कुछ छूटता ही जाएगा, आपको कुछ नहीं सोचना है कि मेरा ये छूट रहा है वो छूट रहा है। जो आपका टारगेट है, जो आपका प्लेलिस्ट है, जो आपका मतलब पेड बैच है, उससे आप पूरा पहले पढ़ लो, एक बार शुरू से लेकर अंत तक पढ़ लो, जो समझ में आए ठीक है, ना समझ में आए उसको छोड़ दो। उसके बाद से अपना जो नोट्स बनाए रहोगे, नोट्स बना के उसके बाद सिलेबस कंप्लीट करने के बाद लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट कवर हो जाए या फिर पूरा कवर हो जाए, आप उसका रिवीजन करो, ठीक है।
टॉपिक वाइज, सिलेबस वाइज, अपना जो कुछ भी है चैप्टर वाइज अपना रिवीजन करो, जो भी आपका मैथ का क्वेश्चन था, ठीक है ना। क्वेश्चन से लगाओ, टारगेट बना लो, मुझे एक दिन में ये एक चैप्टर खत्म करना है, दो चैप्टर खत्म करना है, क्योंकि नोट्स ही रहेगा, हर एक चैप्टर हर एक टाइप का दो, एक से दो क्वेश्चन रहेगा, तो एक से दो क्वेश्चन रहेगा तो आप जल्दी से उसको पढ़ लोगे, जल्दी से उसका प्रैक्टिस कर लोगे। एक बार नोट्स का रिवीजन बहुत ही ज़रूरी है। नोट्स का रिवीजन करने के बाद, ठीक है, नोट्स का रिवीजन करने के बाद डायरेक्ट आप मॉक टेस्ट पे जाओ, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगाओ, जिस वैकेंसी की तैयारी कर रहे हो। स्पेशल ये नहीं है कि ssc gd के बारे में बता रहा हूँ, यूपी पुलिस के बारे में बता, कोई भी वैकेंसी हो अगर आप उसकी तैयारी करना चाहते हो तो पहले इस मैथ इसी तरह से आपको तैयार करना, ठीक है। मैथ एक बार सिलेबस पढ़ लो, पढ़ने के बाद उसके बाद जो आपके नोट्स हैं उसका रिवीजन कर लो शुरू से लेके अंत तक। रिवीजन करने के बाद आपको रिवीजन तो बाद में भी करना, लेकिन एक बार रिवीजन करके उसके बाद आपको मॉक टेस्ट पे जाना, ठीक है ना, जहाँ से आपका प्रैक्टिस होता रहे। और प्रैक्टिस में मेरे भाई हर एक हर एक जगह से क्वेश्चन आता है, हर एक चैप्टर से क्वेश्चन आता है, तो एक ही बार में आपका सारा जो चैप्टर है वो कवर होता चला जाएगा, ठीक है। तो मॉक मॉक टेस्ट लगाना बहुत ज़रूरी है। नोट्स को रिवीजन करने के बाद मॉक टेस्ट लगाना शुरू कर दो। ये बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि मेरा इतना स्कोर आएगा, मेरा इतना स्कोर आएगा, कितना भी स्कोर आए आपको मॉक टेस्ट लगाना है, ठीक है, प्रैक्टिस करना है, चाहे आप ऑफलाइन बुक से करो या फिर ऑनलाइन से करो। मुझे तो सबसे अच्छा लगता है कि ऑनलाइन से करना चाहिए। तो मेरे भाई मॉक टेस्ट ऐसे ही लगाते रहना, मॉक टेस्ट लगाते रहोगे तो उससे आपके कई सारे क्वेश्चन जो है ना बनते चले जाएंगे, और कई सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आप कभी नहीं पढ़े रहोगे, वो भी आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। वो भी आप मतलब जैसे बेस तैयार होता है ना, तो बेस जब आपका धीरे धीरे बनता जाएगा तो मतलब ना आते हुए भी क्वेश्चन आप लगाते चले जाओगे। और जब बेस तैयार नहीं होगा तो मेरे भाई आप कितना भी पढ़ लो मैथ, अगर क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा सा घुमा दिया ना, मतलब लैंग्वेज थोड़ा सा बदल देगा तो आप क्वेश्चन में फंस जाओगे। अब वहीं आपको लगेगा कि ये, ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं था, जो कि आप सब कुछ पढ़ चुके हो। तो इसीलिए कह रहा हूँ कि बस मॉक टेस्ट लगाओ और सिलेबस कंप्लीट करने के बाद, रिवीजन करने के बाद मॉक टेस्ट लगाओ, उसका एनालिसिस करो अच्छे से। आप क्या करो, सेक्शनल वाइज लगा सकते हो, जैसे कि स्पेशल मैथ का ही मॉक टेस्ट लगा सकते हो, मिनी मॉक लगा सकते हो। ये सब कहाँ से मिलेगा आपके पास कई सारे प्लेटफॉर्म पड़े हुए हैं, आर डब्ल्यू ए का भी प्लेटफॉर्म है, उसके बाद टेक्स्ट बुक भी है। मुझे सबसे अच्छा लगता है तो टेक्स्ट बुक मुझे सबसे अच्छा लगता है, कोई प्रमोशन नहीं है, मैं बता दे रहा हूँ आपको पहले ही, ठीक है। कोई प्रमोशन नहीं है, आपको जहाँ अच्छा लगे आप वहाँ से मॉक टेस्ट दो। और आपको लगे कि अगर आ, मतलब जैसे कि ऑफलाइन देना हो, बुक्स से देना हो, प्रैक्टिस सेट से, तो आप प्रैक्टिस सेट से भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपको प्रैक्टिस करनी है चाहे जैसे करो, ठीक है। उसके बाद उसके साथ साथ आपको नोट्स का रिवीजन करते चलना है। दोस्तों बहुत लोग बोलते हैं कि मेरा मैथ में कॉन्फिडेंस नहीं आता है, कि मुझे ये क्वेश्चन लगाना है, कॉन्फिडेंस ही नहीं आता है, कि डर लगने लगता है कि मतलब ये क्वेश्चन लगा लगा पाएंगे कि नहीं लगा पाएंगे। तो ये सब मेरे भाई मॉक टेस्ट से ही होगा, ठीक है। जैसे मैंने तैयार किया मैं सेम वैसे ही बता रहा हूँ आपको, और उसी तरह से मैंने अपने भाई का भी तैयार करवाया है। मेरे हर जगह समझ लो कि एक से दो क्वेश्चन किसी किसी एग्जाम में कम हो जाते हैं मैथ में, लेकिन अधिकतर एग्जाम में तो मेरा फुल टू फुल मार्क्स आया है। तो इसलिए अब देखो बहुत लोग ये बोलेंगे कि यार सीजीएल का निकाल के दिखाओ, इसका निकाल के, मेरे भाई मैं आपको कांस्टेबल और जीडी की बात बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ मैं सीजीएल वीजीएल के बारे में नहीं बताना है, उतना उतना भी मेरा मैथ अच्छा नहीं है, ठीक है। मैं बता रहा हूँ फुल टू फुल मार्क्स आप ला सकते हो जैसे मैं बता रहा हूँ, ठीक है। कांस्टेबल जीडी की बात कर रहा हूँ। अगर इसी तरह से आप करोगे, अच्छे से करोगे तो मेरे भाई आप सीजीएल वीजीएल में भी कर सकते हो अच्छा, जरूरी नहीं है किसी इसी में कर कर पाओ, वो तो आपके मेहनत के ऊपर है, ठीक है। आप कितना मेहनत करते हो और आप कितना प्रैक्टिस करते हो, ठीक है।
क्योंकि देखो मैथ का मतलब है प्रैक्टिस, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ही अच्छा होगा आपका मैथ। तो इसीलिए बता रहा हूँ मॉक टेस्ट से ही आपको मतलब डर खत्म करेगा आपका, मॉक टेस्ट से ही आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाएगा और उसके बाद से मॉक टेस्ट ही आपका स्कोर बढ़ाएगा। और जहाँ गलती होती है ना, बहुत लोग होते हैं कि जब मैथ का क्वेश्चन लगाते हैं तो लास्ट तक जाते जाते वो क्वेश्चन को लगाते लगाते जाते हैं, लेकिन जब उनको लगता है कि यार अब क्वेश्चन और लंबा जाएगा तो वो तुक्का मार के चले आते हैं। तो ये ये काम नहीं होगा, ठीक है, ये काम कभी नहीं होगा अगर आप डेली मॉक टेस्ट लगाते हो तो। ये काम नहीं होगा मेरे भाई, सच बता रहा हूँ। देखो क्यों नहीं होगा, क्योंकि आप मॉक टेस्ट लगाओगे, प्रैक्टिस अच्छा रहेगा, उसके बाद से आपका बेस तैयार हो जाएगा। जब बेस तैयार हो जाएगा तो आपको पता पहले ही चल जाएगा कि ये क्वेश्चन मैं लगा पाऊंगा कि नहीं लगा पाऊंगा। कितने लोग होते हैं ना, उनको मैथ का क्वेश्चन छोड़ने नहीं आता है, और जब आपका जब आपको मैथ का क्वेश्चन छोड़ने नहीं आएगा तो मेरे भाई आप मैथ में अच्छा स्कोर नहीं कर पाओगे, क्योंकि छोड़ना भी एक कला है, ठीक है। अगर मान के चलो कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है, बहुत ही टिपिकल है आपके लिए, आप मतलब आप अगर पहले समझ गए कि क्वेश्चन मैं नहीं लगा पाऊंगा तो आप उस क्वेश्चन को स्किप करके जाओगे, और जब रिटर्न आओगे ना, दोबारा जब आओगे उस क्वेश्चन को लगाने, तो मेरे भाई हंड्रेड परसेंट वो क्वेश्चन लग जाएगा, अगर आपके पास टाइम बचा रहेगा तब, ठीक है। तो यही है कि मतलब आप प्रैक्टिस अच्छे से करो, बिना प्रैक्टिस का मैथ तैयार नहीं होता है, मैं पहले बता दे रहा हूँ। मस्ट है तो प्रैक्टिस ही है मेरे भाई, प्रैक्टिस जितना करोगे उतना मैथ तैयार होगा। बाकी जो कोई जो कोई बोलता है कि मेरा बैच ले लो, मैं यहाँ से मैथ आपका फुल करवा दूंगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप कहीं से भी पढ़ो, मैथ आपका अच्छा हो जाएगा अगर आप मेहनत करोगे तब। डरोगे नहीं, ठीक है ना, डरना नहीं है मेरे भाई, डरना नहीं है, डरोगे तो कुछ नहीं होगा। डर के डर से मैथ लगाओगे ना तो मेरे भाई आप बस डरते रह जाओगे, आप मॉक टेस्ट भी नहीं लगा पाओगे। कई सारे लोग होते हैं जो मैथ की वजह से ही मॉक टेस्ट नहीं लगाते हैं और मैथ की वजह से उनका हिंदी, जीएस, रीजनिंग भी तैयार नहीं होता है, क्योंकि वो सोचते हैं मेरा मैथ नहीं लगा पाएंगे तो मॉक टेस्ट नहीं लगाते हैं। जब नहीं लगाएंगे तो वो भी प्रैक्टिस नहीं होगा और ये मैथ उनका डूबेगा ही। और ऐसे ही इस बार ssc gd में भी और यूपी पुलिस में कितने लोग मैथ की वजह से मार खाए हैं। देखो आप जीएस में अगर अच्छा कर ले जा रहे हो तो कोई ज़रूरी नहीं कि हर एक एग्जाम में जीएस में अच्छा ही कर ले जाओगे, एवरेज में जा सकते हो, लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप टॉप में चले जाओ जीएस में। लेकिन मैथ अगर एक बार आपका तैयार हो गया ना, मैथ अच्छा आप करने लग गए तो मेरे भाई आप हर एक एग्जाम में मैथ में अच्छा करके आओगे, जितना टॉपर करके आते हैं उतना करके आओगे, ठीक है। तो मेरा मैथ अगर आपका तैयार हो गया अच्छे से तो मैथ में आप टॉपर के बराबर नंबर हमेशा करके आओगे, आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं, कभी नहीं पढ़ने की जरूरत पड़ेगी मैथ में। बस आप रिवीजन करोगे, मॉक टेस्ट लगाओगे, आपका मैथ कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना। किसी भी एग्जाम के लिए बता रहा हूँ, एक बार बस अच्छे अच्छे से मैथ पढ़ लो, दो तीन महीने खुद को दे दो, तीन से चार महीने मैं जानता हूँ कि तीन से चार महीने में मैथ बहुत ही अच्छा तैयार किया जा सकता है अगर एक सही डायरेक्शन से किया जाए, जैसे मैंने बताया, ठीक है। पहले आप सिलेबस कंप्लीट करो, सिलेबस कंप्लीट करने के बाद उसका रिवीजन करो, रिवीजन करने के बाद मॉक टेस्ट लगाते रहो, बाकी रिवीजन करते रहो, ठीक है। अब मॉक टेस्ट का एनालिसिस करो, जो एनालिसिस में दिखे कि हाँ इस टॉपिक से गलत हो रहा है उसको नोट्स से उठा के देखो। और सबसे देखो लास्ट में एक बात मैं और बता रहा हूँ कि अगर मैथ आपको बहुत ही अच्छा करना है, जैसे कि पूरा पूरा मार्क्स लाना है, तो जैसे कोई भी प्रैक्टिस सेट करवाए, कोई भी प्लेटफॉर्म पे प्रैक्टिस सेट करवाते हैं मैथ का किसी भी एग्जाम के लिए, मान के चलो आप ssc gd की तैयारी कर रहे हो और ssc gd का कोई प्रैक्टिस सेट करवा रहा है, आपके मतलब आपके जो एवरेज मार्क्स आ रहे हैं और आप सोच रहे हो कि पूरा लाने के लिए, तो अगर आपके एक दो क्वेश्चन जहाँ से गलत हो रहा है ना, उस टॉपिक को आप प्रैक्टिस सेट से कर लो, ठीक है।
जो कोई भी प्रैक्टिस सेट करवा रहे हैं उस प्रैक्टिस सेट को लेना शुरू कर दो। दस बारह प्रैक्टिस सेट लगा लोगे, मतलब जैसे वीडियो होता है ना, उस वीडियो को कराते हैं लोग अलग अलग प्ले लिस्ट से, तो उससे करोगे, उसके बाद से मैथ में आपके फुल मार्क्स आएंगे मेरे भाई, ठीक है, फुल मार्क्स आएंगे और आपका बेस भी तैयार होगा। जो कहीं भी आपकी कमी होगी वो भी दूर हो जाएगा मेरे भाई। प्रैक्टिस सेट ले लेना, किसी का भी ले लेना। जैसे कि मतलब जो कमी होती है ना, वो कमी पता नहीं चलता है कि कहाँ से कमी हो रहा है, कहाँ मेरा गलती हो रहा है, ये पता नहीं चलता। लेकिन जब आप प्रैक्टिस सेट लगाओगे तो वो कमी ऑटोमेटिक दूर हो जाएगी। तो इसीलिए मैथ में full full to full marks आने लगेंगे। तो यही सब है, प्रैक्टिस ही सबसे ज़्यादा। तो मेरे भाई मैथ में पूरा स्कोर आएगा और मैथ में गलती के चांस बिल्कुल भी नहीं होते हैं। मैथ एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है, ठीक है, अच्छा स्कोर देता है, टाइम लेता है, अगर प्रैक्टिस अच्छा है तो टाइम भी कम लगेगा। तो इसीलिए कह रहा हूँ प्रैक्टिस करो, मॉक टेस्ट लगाओ और सिलेबस कंप्लीट करो, ठीक है ना। ये सब करो मेरे भाई, मैथ को अच्छा बना लो, क्योंकि बिना मैथ का कोई भी सिलेक्शन नहीं ले सकता है। एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो लेकिन फाइनल नहीं होगा बिना मैथ का, ठीक है। अब कोई भी सब्जेक्ट हो, किसी भी सब्जेक्ट को छोड़ के आप फाइनल सिलेक्शन नहीं ले सकते हो, सिर्फ मैथ का ही नहीं, आप रीजनिंग भी छोड़ के फाइनल सिलेक्शन नहीं ले सकते, हिंदी को भी, इंग्लिश को भी और जीएस को भी, तो सबको लेके चलो। लेकिन मैं तो कहता हूँ मैथ को, रीजनिंग को पूरा पूरा बना के रखो कि मतलब हाँ इसमें से मैं नब्बे से पंचानवे परसेंट स्कोर कर सकूँ हर एक, मतलब जैसे मैथ में और रीजनिंग में दोनों को मिला के नब्बे से पंचानवे परसेंट स्कोर कर सको, ठीक है। तो ये सब करो मेरे भाई, आपका मैथ बहुत ही अच्छा हो जाएगा। अगर और कोई डाउट्स रहते हैं तो कमेंट कर देना, हो सके तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।